नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर पेइना गुपता है, मैं एक इनफर्टिलिटी और आईविफ स्पेशलिस्ट हूँ, मैंने अपनी पढ़ाई एम्स न्यू डेली से करी है और दिल्ली में कारवरत हूँ, आज हम बात करेंगे एमच टेस्ट के बारे में, हम जानेंगे ये टेस् अगर मान लीजिए आपकी एज 30 है, तो अमें ये बताता है कि आपकी ओवरीज क्या 30 यह साब से काम कर रही है, या फिर उनकी एज जादा है, तो हमने अपना टेस्ट एमेच का करा लिया है, क्या ये सारी इनफर्टिल कुपल्स को एमेच टेस्ट कराने के ज़रूरत है, ऐ अमेच टेस्ट हम जब कराते हैं, यदी आपको ट्राय करते वे बहुत लंबा टाइम हो गया, आपकी इनफर्टिलिटी का दूरेशन बहुत लॉंग है, आपको अनिक्स्पेंड इनफर्टिलिटी है, कि कोई कारन नहीं मिल रहा है, कि बच्चा क्यों नहीं ठहर रहा है, आ हैं इन्सें इनोमेट्योसिस की्सरजरीज हुई में हैं, तब आपको टेरोक्टर आपको अमेच टेस्ट के लिए ब बूल सकते हैं, एमेच टेस्ट कि किसी भी दिन कराया जा सकता है, इसमें जरूरी नहीं हैं कि पिरिए एक एक अच्छी लाब से कराएं, जहां पर क्वाल सेम ही रहती है लेकर आप अच्छी लाब से कराएंगे तो से वैल्यू को हम अथेंटिसिटी हॉनस्ली मान सकते हैं कि हाँ आपका यह लेश लेवल है आपका यह लेवल हो गया है आपका यह लेवल की वैल्यू अगर आपकी 2-6 के बीच में आती है 2-6 नेनो ग्राम पर अमल के बीच में आती है तो यह नॉर्मल वैल्यू है 6 के उपर अगर यह वैल्यू आती है तो हो सकता है आपको PCOS की डिजीज है आपकी IVF में ओवेरिन हैपस्टिमलेशन का रिस्क हो सकता है अगर आपकी एमेज की वैल्यू 1.5 से 2 के बीच में आती है तो इसको नॉर्मल ही माना जाता है तो कम नहीं माना जाता अगर यह वैल्यू 1.5 के बीच में आती है तो यह लो नॉर्मल है रिजर्फ कम हो रहा है अंडे कम हो रहे हो सकता है कि आपको ट्रीट्मिंट की ज़ुरत जल्दी पड़े अगर यह वैल्यू लेस दिन वान आती है लो आती है तो इसका चरहे हैं रिर्ल जान्द्रीम को रुँड़े अघज कोष़े कर रहों नाता खें हो कि एमीज लएह व्ल्यू ज़रता है एस अट हैश्यी बादगाल एन पाहले के में रहे हैं व्लब से कोषिश कर रहे हैं अगर आपे छोटे टाइम से कोषिश कर रहे हैं घरर ऑपर आप स आपकी उम्र अच्छी है, आप 35 साल से कम उम्र के हैं, तो बिलकुल भी घबराइए निया अगर यह लो एमेच वा सकता है, हो सकता है कि आप नाचुरली कंसीव कर जाएं, आपको कोई भी ट्रीटमेंट की जरुरत ना पड़े, अगर आपको ट्राइ करते वे दो साल से कम टा या फिर आपके जो एज है, वो जादा है, आपकी एज जो है, वो 35 के उपर है, तब हाँ, हम जरूर कहेंगे कि आप एक फर्टलिटी स्पेशलिस से मेली, अपना ट्रीटमेंट प्लान डिसाइड करिये, अगर हमारी एज 35 के नीचे है, तो हमारी क्वालिटी ओएग्स अच अपने बढ़ेंगे, हमें फ्रीजिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, लेकिन ये बिल्कुल भी ये नहीं कहता है, कि आपको डोनर एग्स है, किसी और की एग्स इस्तमाल करने की जुरूरत है, मेरा मानना है, कि अगर आपका एज लेवल है, एक से भी कम है, 0.8 है, 0.7 लेवल अगर आपका एंट्री फॉलिकल काउंट पांच के उपर है, तो आप अपने खुद के अंडे इस्तमाल कर सकते हैं, इवन इफ आपका एमेज एक के नीचे है, क्यूंकि आपकी क्वालिटी ओफ अच्छी है, आपके अगर चार पांच अंडे मिल रहे हैं, तो आपके चांस आपका एमेज बहुत ही लो है, 0.5 से कम है, तो ऐसे कंटेशन में मैं कहूंगे, शायद आपको डूनर एक्स की जरुरत है, डूनर आपको जादा चांसेज देगा कंसेप्शन के, अपर तू सेल्फ आइवेफ, लेकिन फिर भी अगर अपने अंडे इस्तमाल करना चाहते है तो ट्रीटमेंट्स होते हैं, जैसे नाच्रोल आइवेफ या मोडिफाइड नाच्रोल साइकल आइवेफ, जो आपको 40-50% चांसेज तो नहीं देंगे, लेकिन फिर भी डीसें 15-20% चांसेज दे सकते हैं, तो अगर हमना रहा एमच लो है, तो हम अपना एज देखेंगे, ह अगर हमारी ऑच से कम है, हमारा एमच 0.5 से जादा है, हमारा ड़िच anál मेंट फर्टिलिटी लंबा है, तो हमें आईवीएफ के बारे में सोचना है लेकिन अपने अंडो से हम सोच सकते हैं अगर हमारी एज 35 से कम है हमारा दुरिश्म इंफर्टिलिटी एक या दो साल ही है तो हम आईवाई के बारे में भी सोच सकते हैं विकाज यह भी हमें अच्छा चांस अव कंसेप्शिन दे सकता है अगर हमारी उम्र 35, 37 के उपर है हमारा दुरिश्म इंफर्टिलिटी लंबा है हमारे प्रीवेस आईवियर फेलियर्स हैं तो ऐसी कंडिशिन में हमें डोनर एक्स के बारे में सूचना पड़ सकता है तो यह हमने जाना कि AMH टेस्स से हमारा ट्रीट्मेंट कैसे डिफ्रेट कर सकता है बड़ एमज टेस्ट यह नहीं बिताता कि आपको प्रिग्नेंसी हो ही नहीं सकती ऐसा कभी भी किसी भी एमज टेस्स के रिपोर्ट में नहीं लिखा होता और यह ज़रूरी है कि यह भी जानी है कि बार-बार AMH टेस्स कराने से ना तो यह टेस्स बढ़ता है ना यह घटता है दूसरा यह question मेरी patients मुझसे काफी पूछते हैं कि मेरा AMH लेवल लो आया है मैं क्या कर सकती हूँ जिससे मेरा AMH लेवल बढ़ जाए तो यह जानी है AMH आपकी ovaries की age बता रहा है जैसे मेरी उम्र अगर मेरी उम्र 40 साल है तो मैं कोई दवाई लेकर उसको 30 साल नहीं कर सकते वैसे ही AMH level कोई दवाई लेने से आप बढ़ा नहीं सकते अपने number of eggs को आप increase नहीं कर सकते हैं बहुत सारी दवाईयां जो मार्केट में अवेलेबल हैं जैसे DHEA को क्यों बगर जो आप लेते हैं कहा चाता है आप तीन महीने लिए तो आपका number of eggs बढ़ जाएगा आपका IVF की success rate बढ़ जाएगा पट ऐसा कोई भी studies जो बाहर की company ओने studies करें अफिर AIMS में जो studies हुई है किसी में भी DHEA से increase in pregnancy rates नहीं देखा गया है जैसा मैं जानती हूँ जितना आप इन दवाईयों पर इन पर अपना time लगाते हैं अपना time और पैसा दौनों ही waste करते हैं हो सकता है उस ताइम जो आप DHEA ले रहे हैं आपके अंडों से ही बच्चा बना लें तो जरूरी है कि जब आपका AMH लो आता है जल्दी से आप किसी दौक्टर को दिखाएं रादन वेट करें कि मैं किसी दवाईयों से इसको बढ़ा सकूँ कि kamika यंए अंगिधा ठोल लेवल का मतलब बिल्कुल भी नहीं है प्रिग्स in नहीं आ सकती आपका बच्छा हो सकता है अबको सही ट्रीक्मेंट सही लाब जाहां पर अच्छी व्लास्ट तो ऐसा जहां पर अच्छा फटलाइशेशन रेट्स जहां अच्छी प्रिग्न मुझे एमेल या फोन कर सकते हैं धन्यवाद